सभी को नमस्कार। मेरा नाम Ruchir Joshi है और मैं राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय लोहाघाट में राजनीति विज्ञान विभाग में कार्यरत हूँ। आज हम जिस विषय पर चर्चा करेंगे वो हमारे रिफ्रेशर प्रोग्राम से ही संबंधित है, मानवाधिकार और राज्य। मानवाधिकार और राज्यों का अंतर संबंध किस तरह का है? एक राज्यीय व्यवस्था के अंतर्गत मानवाधिकार ने किस तरह जन्म लिया, कैसे एक संगठनिक उनका स्वरूप बना, इस कहानी को थ्री जनरेशन थ्योरी के अंतर्गत समझा सकते हैं। तो जिस विषय पर हम बात करेंगे वो थ्री जनरेशन थ्योरी है, थ्योरी ऑफ ह्यूमन राइट्स है। मानवाधिकार जो जो शब्दावली है, वैसे तो उसका जन्म मानव के ही साथ हुआ है। मानव ने जैसे ही जन्म लिया तो मानव के ऐसे अधिकार जो उससे के उसे उसे केवल जन्म लेने के कारण ही प्राप्त हो जाते हैं, उन्हें मानवाधिकार कहते हैं। मानव के रूप में जन्म लेना और मानवाधिकारों का होना दोनों एक ही पैरेलल बातें हैं। और ये अधिकार हमें उसी तरह प्राप्त होते हैं जैसे हमें अपना शरीर प्राप्त होता है, जैसे हमें अपना मस्तिष्क प्राप्त होता है, जैसे हमें अपनी स्किन प्राप्त होती है, वैसे ही अधिकार ऐसे अधिकार हैं जो हमसे कभी छीने नहीं जा सकते हैं। कोई भी लोकतांत्रिक राज्य इन अधिकारों को हमें देने का दावा नहीं कर सकता, अपितु वह इन्हें छीन नहीं सकता है। ये अधिकार हमें प्रकृति ने बड़े नैसर्गिक रूप में प्रदान किए हैं। कई बार यह प्रश्न उठता है कि स्टेट यानी कि राज्य व्यवस्था का मानवाधिकारों से क्या संबंध है? क्या राज्य व्यवस्था ने ये अधिकार हमें दिए या ये किस रूप में हमारे समक्ष आए हैं? राज्य एक शक्ति संगठन है जिसने अपने को धीरे धीरे विकसित किया और शक्ति के महापुंज के रूप में राज्य विकसित होता चला गया।
राज्य और मानवाधिकारों के बीच एक तरह की प्रतिद्वंदिता जो लगातार चलती रही, वो मध्ययुग तक आते आते उसका स्वरूप इस तरह का हो चुका था कि एक तरफ तो राज्य बनने की दिशा में अग्रसर था, दूसरी तरफ मनुष्य मानवाधिकारों के लिए सजग और सचेत हो रहा था। मानवाधिकारों की ये लड़ाई मध्ययुग में फ्रांसीसी क्रांति के साथ तेज होती चली गई। हालाँकि मानवाधिकारों का जन्म अगर कहा जाए तो मैग्ना कार्टा, जो कि इंग्लैंड में बारह सौ पंद्रह में एक अधिकार पत्र दिया गया था, उस समय से कहा जाता है। लेकिन वास्तविक रूप में, व्यवहारिक रूप में जो लड़ाई फ्रांसीसी क्रांति ने जो भावना मानवाधिकारों के प्रति पैदा की, उसके साथ राज्य का जो सामंती चरित्र था वह भी बदलने लगा और राज्य अपने सामंती स्वरूप को बनाए रखने में स्वयं को अक्षम महसूस करने लगा। क्यों? क्योंकि जनता ने फ्रांसीसी क्रांति से धीरे-धीरे अपने अधिकारों को के प्रति सजग होना शुरू कर दिया और यहीं से वो प्रतिद्वंदिता शुरू हुई जो लोकतांत्रिक राज्य में आज हम देख रहे हैं कि हम मानवाधिकारों के प्रति कितने सचेष्ट हैं, कितने सजग हैं और अधिक से अधिक मानवाधिकारों को अपने इस अध्ययन विषय में शामिल करते जा रहे हैं। तो अगर फर्स्ट जनरेशन थ्योरी को देखा जाए तो इसमें हमारे राजनीतिक, ज़्यादातर राजनीतिक अधिकार शामिल हैं जो मनुष्य को की प्राथमिक जीवन के साथ जुड़े हुए हैं। जैसे जीवन जीने का अधिकार है, हमारा बात करने का, संवाद करने का अधिकार है, समानता का अधिकार है, जो बहुत ही बेसिक राइट्स हैं जो किसी एक राज्य के अंतर्गत होने ही चाहिए, ऐसे अधिकार जो हमारे फर्स्ट जनरेशन के अंतर्गत आते हैं वो हैं। दूसरा जो सेकंड जनरेशन थ्योरी है उसमें इस एक कदम आगे जाकर हमारे इकोनॉमिक और कल्चरल जो हमारे सांस्कृतिक जो राइट्स हैं, जो हमारे अधिकार हैं, वो इसके अंतर्गत शामिल होते चले गए। इसमें मेनली आर्थिक अधिकार शामिल हैं, जिसमें मान जो कि मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा के 22 से 28वें अनुच्छेद के अंतर्गत हैं, जो मनुष्य को न केवल जीने बल्कि मानव के रूप में जीने के लिए आवश्यक हैं। ऐसे अधिकार हमारे आर्थिक अधिकार और सांस्कृतिक अधिकारों में शामिल किए गए हैं। इसके बाद बात आती है थर्ड जनरेशन थ्योरी की। थर्ड जनरेशन थ्योरी में वो अधिकार हैं जिनके लिए हम आज भी क्रियाशील हैं, सजग हैं, सचेष्ट हैं और उन्हें प्राप्त करने के लिए निरंतर प्रगतिशील हैं। दो ऐसे अधिकार पत्र हैं जो दो ऐसे सम्मेलन हुए हैं जो उन्नीस सौ बहत्तर का स्टॉकहोम सम्मेलन और उन्नीस सौ बयासी का रियो सम्मेलन, जो कि पर्यावरणीय अधिकारों, मनुष्य के स्वास्थ्य संबंधी अधिकारों और इससे भी आगे जाके उन सभी अधिकारों तक हमारी पहुँच को बढ़ाते हैं जो हम एक लोकतांत्रिक राज्य में एक मानव के रूप में, एक सहज रूप से, एक अच्छे रूप से जीवन जी, जीने के लिए जिनकी आवश्यकता हम समझते हैं, ऐसे अधिकार शामिल किए गए हैं। धन्यवाद।